नमस्कार आप देख रहे हैं News 111 और मैं हूँ आपके साथ शिवानी बात चमकी बिमारी की एक ऐसे बिमारी जो शायद लाई-लाज है क्यों नहीं कर रहे हैं सरकार इस बिमारी से बच्चों को बचाने की कोशिश आकड़े 170 पहुँद चुके हैं माब आप जानना चाहती है क्यों नहीं उठा रही है निति सरकार कोई ठोज कदम पिछले 9 साल से पूरा बिहार इस बिमारी की चपेट में है क्यों नहीं कर रहे हैं स्वास्त्र मंत्री इस बिमारी से लड़ने का कोई लाज पूरा देश जाना चाहता है आखिर क्यूं नहीं ले रही है सरकार कोई एहम कदम आखिर क्या वज़े है कि निशले वर के ही बच्चों को हो रही है ये बिमारी 4G क्या है? 4G गरीबी, गाउ, गर्मी, गंदगी ये वो 4 शब्द हैं जिनके वज़े से कहा जा रहा है कि बिमारी सिफ निशले वर के ही बच्चों को हो रही है चमकी बुखार से अपने बच्चों को बचा कर रखें क्योंकि बच्चे हमारा आने वाला कल है इस बिमारी से बचने के लिए अपने बच्चों को गंद की जगहों पर जाने से रुके गर्मी में ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन करा है क्योंकि गर्मी में पानी एक ऐसी चीज है जो आपको कई बिमारी से बचा सकती है क्योंकि सरीर में गर्मी में जितने पसीने निकलते हैं उससे कहीं ना कहीं उस बॉडी के अंदर की ताकट भी निकलती है जादा से जादा बचों को नमक का सेवन कराएं, क्योंकि जिस तरह से चंकी बुखार के लक्षन सामने आ रहे हैं, उससे ये साफ पता आ जा रहा है, कि ये जो बिमारी हैं, वो सीधे, हलकी बुखार से होते होते आपके दिमाग तक पहुंसती है, और बच्चों में कही ना कही बिमारी जीरो मन्त से लेकर के 10 साल तके बच्चों को जादा देखने को मिल रही है तो अपने बच्चे को बचाएं, इस बिमारी से बचाएं, अपने बच्चों को और गंदगी और गर्मी इन दो चीजों से खास करके अपने बच्चे को बचाएं मैं शिवानी अब सभी के सामने जिस तरह से भी चंप के बुखार से जोड़ी बातों के साथ आई हूँ अकल फिर हाजिर होंगी एक नए बात के साथ, एक नए किसे के साथ, एक नए कहानी के साथ तब तक के लिए देख तेरे न्यूज 11 नमश्कार